जिस किसी भी पाइनियर्स के पास जितने ज़्यादा pi के कॉइन्स होने वाले हैं, उन सभी की लाइफ 2023 के अंदर उतनी ज़्यादा बदलने वाली है। हाँ दोस्तों, आप सबने सही सुना, ये जो मैंने स्टेटमेंट बोली है, इस चीज़ को मैं 100% आप सभी को प्रूव करके बताने वाला हूँ। उसके साथ और भी हाईलाइट्स को कवर करते हैं जो इंपॉर्टेंट है। pi विड्रॉल्स को लेकर अपडेट आ चुके हैं, माइनिंग सेशन के बारे में आप सभी को पता चलेगा और पाइटोगो सर्विसेज जिसके अंदर एरोप्लेन, होटल सर्विसेज और भी टाइप ऑफ सर्विसेज देखने को मिलती है, तो उसमें क्या चल रहा है, प्रमोशंस एंड एडवर्टाइजमेंट के रिगार्डिंग अपडेट्स आ चुके हैं, बार्टर सिस्टम स्टार्ट हो चुका है, अलग अलग कंट्रीज़ के अंदर नई नई शॉप्स, रेस्टोरेंट पेमेंट्स किए जा रहे हैं, कुछ इंटरनेशनल अपडेट्स है वो भी हम कवर करेंगे। तो वीडियो आज का बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है क्योंकि आप सभी को पता चलेगा कि जितने भी लोग pi के साथ माइनिंग कर रहे हैं तो उनको बहुत सारे डाउट्स भी हैं और बहुत सारे लोग इस चीज़ को लेके पॉजिटिव भी बोलते हैं, नेगेटिव भी बोलते हैं। और आज की वीडियो को देखने के बाद आप सभी को मैक्सिमम सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि pi network कितना रियलिस्टिक हो सकता है या कितना फेक हो सकता है। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें एंड डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप जाके उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों हमारा फर्स्ट अपडेट आ चुका है माइग्रेशंस को लेके कि अभी वॉलेट के अंदर कितने नंबर्स के हिसाब से माइग्रेशंस को कंप्लीट वगैरह किया जा रहा है। तो यहाँ पे मैं आप सभी को पहले फुटेज दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे आप देखो 3.3 मिलियन के आसपास टोटल वॉलेट्स यहाँ पे शो कर रहे हैं और ये यूएसए का बेसिकली अकाउंट है, यहाँ पे आप देख के समझ सकते हो। और इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है, judging from Pi network data Pico team only migrated one Pi mainnet wallet today. तो यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया जा रहा है कि आज के दिन में एक ही इन्होंने मैनेट कंप्लीट किया है। तो कहीं ना कहीं ये बहुत ही सैड खबर है, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हो। तो ये इस चीज़ को इम्प्रूव करना चाहिए pi network को। कहीं ना कहीं pi network के साथ कोई ना कोई कमियां चल रही है, बट pi network जो मैनेट के रिगार्डिंग है ओवरऑल ये बैलेंस तो कर लेता है। जो सबसे प्रॉब्लम हमें मैक्सिमम देखने को मिलती है वो केवाईसी के रिगार्डिंग देखने को मिलती है, जो धीरे धीरे करके उसमें इंप्लीमेंट किया जा रहा है। और चलते हैं दूसरे अपडेट की तरफ। तो यहाँ पे एक चीज़ की बात की जा रही है जो कि है माइनिंग सेशन के बारे में, और यहाँ पे कुछ अकाउंट्स के बारे में बताया जा रहा है। जैसे कि यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा है Pico team punishes some offending Pi network account with hundred years of punishment. तो यहाँ पे कुछ ऐसे pi network के पाइनियर्स हैं जिन्होंने कोई ना कोई गलती की होगी, कोई ना कोई वायलेशन को हिट किया होगा या रूल्स को ब्रेक किया होगा, तो उस वजह से उनके फ़ोन में कुछ इस टाइप का नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा pi ब्राउज़र के अंदर, जहां पे लिखा गया है you are currently frozen, you will be not able to start a new mining session before ten seventeen, और यहाँ पे डेट वगैरह पूरी यहाँ पे मेंशन की गई है। मतलब कुछ लोगों के अकाउंट में बताया जा रहा है कि जो माइनिंग का सेशन है वो आप सभी को अच्छे तरीके से देखने को नहीं मिलेगा और ये कब ओवर होगा, मतलब सौ साल के बाद बेसिकली ये ओवर होगा, तो कहीं ना कहीं उनका जो अकाउंट है उतना अच्छा अकाउंट अब नहीं रह गया। तो इसीलिए मैं आपको बोलना चाहूँगा कि फेक तरीके से या कोई भी इलीगल एक्टिविटी आप अपने अकाउंट के साथ ना करें, जिस वजह से pi network के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है, वायलेशंस है, उसको हिट मत करो, नहीं तो आपका जो अकाउंट है कहीं ना कहीं डैमेज हो सकता है। जितने आपने कॉइन्स को माइन किया है कहीं ना कहीं वो भी जीरो हो सकते हैं। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे हो तो कुछ पाइनियर्स के अंदर ये सब चीज़ें आई हैं, जैसा कि एक दो पाइनियर्स नहीं, ऐसे बहुत सारे पाइनियर्स हैं जिसके अंदर ये चीज़ शो की जा रही है। और अगर आपके सामने ऐसा देखने को मिल रहा है तो कहीं ना कहीं ये थोड़ी सैड न्यूज़ है, जैसा कि आप सभी स्क्रीन पे देख पा रहे हो। एंड गाइस अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि पाइटोगो सर्विसेज की तरफ से आ चुका है। यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं विड्रॉल के बारे में कि किन पाइनियर्स को विड्रॉल देखने को मिलेगा। बताया जा रहा है all withdrawal is processed on the mainnet blockchain. जितनी भी विड्रॉल का प्रोसेस है वो मैनेट ब्लॉकचेन के अंदर किया जा रहा है and requires to have your wallet in mainnet. और इसके अंदर रिक्वायरमेंट क्या है कि आपका वॉलेट मैनेट के साथ एक तरीके से कंप्लीट होना चाहिए। If the wallet you have is not yet migrated, अगर आपका वॉलेट अभी तक माइग्रेटेड नहीं है मैनेट के अंदर तो we can not honour any withdrawal request. तो यहाँ पे आप सभी को कोई भी अगर आप विड्रॉल के लिए रिक्वेस्ट करते हो तो फेल हो जाएगी, वो कैंसिल हो जाएगी। तो आपकी ये चीज़ कंप्लीट करना ज़रूरी है, माइग्रेट टू मैनेट कंप्लीट करना ज़रूरी है आपके वॉलेट के अंदर। तो इस चीज़ को आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा और यहाँ पे ये मेंशन कर रखा है। अगर आपको पाइटोगो सर्विसेज लेनी है जिसके अंदर cab services, hotel services, villa services और भी टाइप ऑफ सर्विसेज देखने को मिलती है, तो इन्होंने विड्रॉल को तो अनेबल कर रखा है, बट इनकी कुछ लिमिटेशंस है, तो वो अगर आप क्वालिफाई करते हो तब आप जाके इस चीज़ के बेनिफिट उठा सकते हो। अब हम दोस्तों चलते हैं अगले अपडेट की तरफ। तो यहाँ पे उसी चीज़ को मेंशन किया जा रहा है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी, जिनकी माइनिंग रोक दी जा रही है। तो यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया गया है अगर आप रूल्स को ब्रेक करोगे तो ये चीज़ आप सभी के सामने होने वाली है, तो आप सही तरीके से प्लीज़ माइन करो। अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ। तो यहाँ पे आप सभी देख पा रहे हो किस तरीके से pi की जो पॉपुलैरिटी है अलग अलग लोकेशंस के अंदर हमें देखने को मिलती है। और यहाँ पे आप सभी देख पा रहे हो किस तरीके से बार्टर सिस्टम को स्टार्ट किया गया है, जिसके अंदर डिफरेंट टाइप ऑफ जो क्लोथ्स हैं आप इजीली चाहे तो बाय कर सकते हो। और स्पेसिफिकली आप सभी को pi network की क्यूआर पेमेंट भी देखने को मिलेगी, जो आप इजीली अनेबल करके मतलब पेमेंट्स को हंड्रेड परसेंट कर सकते हो। और ये जो आप यहाँ पे क्लोथिंग वगैरह देख रहे हो तो कोई टू pi की है, कोई सेवन पॉइंट फाइव pi की है, डिपेंड करता है कि कौन सा प्रोडक्ट है और कितना pi आप उसके लिए दे सकते हो और कितना आप और उसके बीच में बात हो रखी है। तो आप यहाँ पे बार्गेनिंग भी करा सकते हो, जैसे आपको बार्गेनिंग करानी है तो आप बार्गेनिंग भी यहाँ पे कर सकते हो। और बाकी सब जो पेमेंट्स वगैरह है यहाँ पे लाइव प्रूफ स्क्रीन पे आप देख सकते हो किस तरीके से ये पाइनियर कर रहे हैं। सेवन पॉइंट फाइव pi के आसपास की ट्रांजेक्शन है जो इन्होंने यहाँ पे प्रॉपर स्कैन वगैरह करके प्रॉपर पेमेंट करी है और यहाँ पे सक्सेसफुली पेमेंट हो भी चुकी है, जैसा कि आप स्क्रीन वगैरह पे देख पा रहे हो। और प्रॉपर जैसे हम यूपीआई वगैरह की करते हैं तो सेम तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। एंड गाइस अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। तो यहाँ पे आप सभी और देखते हो इंटरनेशनल लेवल पे क्या क्या चल रहा है, कैसे कैसे लोग पेमेंट्स वगैरह को एक्सेप्ट कर रहे हैं। और ये प्रॉपर चार मिनट के आसपास की अप्रॉक्सीमेट ये वीडियो है। इसके अंदर यहाँ पे रेस्टोरेंट्स के अंदर जो क्यूआर कोड्स होते हैं वहाँ पर भी आपको अनेबल देखने को मिलता है। और ये एक लोकेशन के अंदर नहीं है, बहुत सारे डिफरेंट लोकेशंस के अंदर आप सभी देख पा रहे हो। और इस वजह से जो pi की डेली बेसिस पे पॉपुलैरिटी है वो भी हमें बढ़ती हुई देखने को मिलती है। और इस वाली वीडियो फुटेज के अंदर आपको एक लोकेशन देखने को नहीं मिलेगी, टाइप ऑफ और भी डिफरेंट टाइप ऑफ लोकेशंस देखने को मिलेगी जहाँ पे इस चीज़ को अनेबल किया जा रहा है। और उसके साथ यहाँ पे जो डेबिट कार्ड्स वगैरह होते हैं, जो pi के कार्ड्स होते हैं, वो भी अनेबल किया जा रहा है, बट वो लिमिटेड कंट्रीज़ के अंदर है। एक चाइना के अंदर है, कोरिया के अंदर है और भी एक आधी कंट्री के अंदर है, बट हर कंट्री के अंदर अभी नहीं है। बट मैक्सिमम कंट्री के अंदर ये कुछ ही दिनों से, एक दो हफ्ते हुए हैं क्यूआर कोड को आए हुए। और क्यूआर कोड जब से आया है, pi की जो ट्रांजैक्शंस है, लिमिट्स हैं, वो बहुत तेज़ी से बढ़ चुकी है, क्योंकि यहाँ पे सिंपल हो चुका है जिसमें कि आपको स्कैन करना है और पेमेंट करनी है। इससे पहले आपको आईडी वगैरह डालनी पड़ती थी, एड्रेसेस वगैरह डालने पड़ते थे, बट अब ऐसा कुछ नहीं करना, सिंपल तरीके से आपको पेमेंट करनी है जिस तरीके से आप यूपीआई वगैरह में पेमेंट्स वगैरह करते हो। दोस्तों अब हम बात करने जा रहे हैं जो मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में बोला था कि जिसके पास जितने ज़्यादा pi के कॉइन्स होने वाले हैं उन सभी को एक तरीके से उतनी ज़्यादा वेल्थ मिलने वाली है, उतना अच्छा वो फ्यूचर देख पाएंगे, वैल्यूएशन देख पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है pi network की ओवरऑल ग्रोथ के ऊपर, क्योंकि pi network एक फाइनेंस के अंदर ही काम नहीं कर रहा, वो और भी टाइप ऑफ चीज़ों के अंदर काम करता है, जैसे N F T, metaverse, gaming, DAO, ठीक है, डिफाई और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। और उसके साथ आप सभी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रोल प्ले करती है वो प्राइस है। अगर pi network का प्राइस स्टार्टिंग में कम भी आता है बट धीरे धीरे करके इसका वैल्यूएशन बढ़ता रहता है, तो ओवरऑल जिसके पास जितने ज़्यादा pi के कॉइन्स होने वाले हैं उनको उतना ज़्यादा वैल्यूएशन मिलेगा। तो यहाँ पे ये चीज़ें पॉसिबल हो सकती है। उसके पीछे क्या रीज़न है कि आप सभी देख रहे हो कि 2023 के स्टार्टिंग से ही, मतलब फैब के मंथ से आपने देखा होगा कि जो माइनिंग का जो रेशियो है या जो माइनिंग का जो सेशन वगैरह देखते होगे वो कम किया जा रहा है जानबूझ के। उसके पीछे रीज़न यही है कि pi को अब लिमिटेड ही माइन किया जाए, क्योंकि एक बहुत बड़ा अब नंबर बन चुका है। अब क्या हो रहा है कि चार से पाँच दिन के अंदर आप एक pi coin को माइन कर पाओगे और जो पुराने पाइनर्स होने वाले हैं उनको एक अच्छा यहाँ पे वैल्यूएशन देखने को मिलेगा। और जैसा कि आपको पता है लास्ट ईयर 29 दिसंबर को जब pi network को फेक तरीके से लिस्टेड किया गया था तो वो तीन चार डॉलर से उसका प्राइसिंग शुरू हुआ था और धीरे-धीरे करके उसका प्राइसिंग इंक्रीज होना शुरू हो चुका था। और आपने देखा था कि हर एक एक्सचेंज पे, चाहे बाइनेंस की बात करें, ह्यूबी ग्लोबल की बात करें, सी एक्स एक्सचेंज की बात करें, और भी टाइप ऑफ एक्सचेंजेस पे 300-200 डॉलर के आसपास एवरेज आप देख ही रहे थे, जो कि उसका वैल्यूएशन गया था बहत्तर घंटों के अंदर। और एक एक्सचेंज था एथलेटिक एक्सचेंज, वहाँ पे वो सत्तर हज़ार डॉलर के आसपास गया था, जो कि ऑल टाइम हाई गया था crypto वर्ल्ड के अंदर। उससे ऊपर किसी का भी वैल्यूएशन नहीं गया है। बिटकॉइन भी गया था तो सिक्सटी एट थाउजेंड के आसपास गया था दो हज़ार इक्कीस के अंदर। जब फेक तरीके से आने के बाद इतना अच्छा खासा प्राइस आप सभी इसका देख सकते हो। जब ये रियल तरीके से आएगा तो आप सभी को ये हर एक एक्सचेंजेस पे, बाइनेंस हो गया, ह्यूबी ग्लोबल हो गया, या जो भी इंटरनेशनल के और भी अच्छे अच्छे एक्सचेंज है, सभी एक्सचेंजेस पे आप सभी को ये देखने को कंफर्म मिलने वाला है। और उसके साथ इसका जो वैल्यूएशन है स्टार्टिंग में आपको ये कम ही देखने को मिलेगा, एक दो डॉलर देखने को मिल सकता है या इससे भी कम आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये फ्री की माइन की जाने वाली crypto करेंसी है। तो आपको ये चीज़ भी यहाँ पे माइंड में रखनी होगी। धीरे धीरे करके इसकी ग्रोथ होगी। इसकी ग्रोथ तभी होगी जब ये ऑफिशियली एक तरीके से लॉन्च होगा और उसके बाद इसकी माइनिंग रुक जाएगी और जितने भी पाइनियर्स होंगे और आप सभी के पास बेसिकली लिमिटेड pi के कॉइन्स होने वाले हैं। और जैसे जैसे pi जो चीज़ें कर रहा है उसकी मार्केट के अंदर जितनी डिमांड बनना शुरू होगी उस हिसाब से जो नए नए लोग हैं वो pi network को बाय करेंगे, क्योंकि वहाँ पे उस टाइम पे इसकी जो माइनिंग है वो बिल्कुल बंद हो चुकी होगी, तो उस टाइम पे उनको बाय करना पड़ेगा। जिस स्पीड से लोग बाय करेंगे उसी स्पीड से इसका जो वैल्यूएशन है वो इंक्रीज करेगा, जिस तरीके से बिटकॉइन के साथ हुआ था। क्योंकि जो बिटकॉइन जब ये लॉन्च हुआ था उस टाइम पे एक डॉलर से भी इसका बहुत कम प्राइस हमें देखने को मिला था। और जो टेक्निकल एक्सपर्ट्स थे उन्होंने भी बोला था बिटकॉइन के रिगार्डिंग कि एक डॉलर जा सकता है, और कुछ ने बोला था कि तीन डॉलर तक जा सकता है हाईएस्ट, उससे ऊपर कोई भी इसकी गुंजाइश नहीं है। बट बिटकॉइन ने धीरे धीरे करके सारी जो माइलस्टोन्स थी उसको ब्रेक किया, तीन डॉलर, पाँच डॉलर, दस डॉलर, पचास डॉलर, सौ डॉलर, ठीक है, ऐसे ऐसे करके ब्रेक हुआ। और 2021 के अंदर ऑल टाइम हाई करके सिक्सटी एट थाउजेंड डॉलर जा चुका था, जो कि one bitcoin equals to fifty five lakh rupees के आसपास था। और उसके बाद से आप सभी जानते हो कि crypto करेंसीज को लेके हर एक गवर्नमेंट अब बहुत ज़्यादा अवेयर हो चुकी है, और जो अलग-अलग कंट्री के जितने भी ट्रेडर्स हैं या इन्वेस्टर्स हैं वो भी crypto के अंदर अच्छा खासा पैसा लगा रहे हैं, चाहे बिलीनियर्स हो चाहे कोई भी हो, हर कोई इसके अंदर अब इंटरेस्टेड हो चुका है। तो pi जिन चीज़ों पे काम कर रहा है उसका जो एक पीक टाइम होता है, जो मार्केट में छाने का टाइम होता है, वो अभी नहीं है, वो आने वाले दो तीन सालों के बाद ही आप सभी को पता चलेगा। क्योंकि अभी जो मैक्सिमम आप सभी देख रहे हो, हमें पेमेंट के लिए crypto करेंसीज की अभी उतनी नीड नहीं है, एक्चुअल बात की जाए तो। बट ऐसा नहीं है कि आने वाले टाइम के अंदर इस चीज़ की नीड नहीं होगी, बट आने वाले टाइम के अंदर इस चीज़ की हंड्रेड परसेंट नीड आएगी, जो कि दो तीन सालों के अंदर आप सभी को एक्यूरेटली पता चल जाएगा। क्योंकि जब चीज़ें स्टार्ट हुई थी तो बार्टर सिस्टम से सारी चीज़ें स्टार्ट हुई थी, फिर कॉइन आया, फिर रुपीज़ हमें देखने को मिले, नोट वगैरह, फिर डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, ये सब हमें देखने को मिले। अभी हम यूपीआई वगैरह को यूज़ कर रहे हैं, और कुछ कुछ लोग अगर आप डॉलर्स वगैरह भेजना चाहते हो तो वो लोग वॉलेट का यूज़ कर लेते हैं, और उस वॉलेट पर आपको और चार्जेस वगैरह भी देने पड़ते हैं। जो वॉलेट को आप यूज़ करते हो कितना एक्सपेंसिव वो वॉलेट है, तो उस हिसाब से आपको फीचर्स वगैरह भी वहाँ पे वैसे देखने को मिलते हैं। बट आने वाले टाइम के अंदर मैक्सिमम लोग जब crypto करेंसी से ट्रांजैक्शन करेंगे तो उस सिचुएशन में पी टू पी बहुत मायने रखेगा, जिसके अंदर पीयर टू पीयर ट्रांजैक्शन होगी, buyer to seller direct contact कर पाएगा और ईजिली पेमेंट कर पाएगा कुछ ही सेकंडों के अंदर। आपको कहीं पर भी थर्ड पार्टी को कोई भी चार्जेस देने की ज़रूरत नहीं है और यही सबसे बेनिफिशियल और प्लस पॉइंट होने वाला है pi network के साथ। जिस वजह से हम यूपीआई को यूज़ कर रहे हैं उसी वजह से हम pi network को भी यूज़ करेंगे और उस टाइम पर धीरे धीरे करके मैक्सिमम लोग इस चीज़ को बाय कर लेंगे। जैसा जियो के साथ भी हुआ था, स्टार्टिंग में किसी को भी इंटरनेट की उतनी नीड नहीं थी क्योंकि उतना एक्सपेंसिव कोई भी इंटरनेट अफोर्ड करना नहीं चाहता था बेमतलब में, बट उन्होंने स्टार्टिंग में पहले फ्री किया, फिर धीरे धीरे करके सबको लत दिलाई, फिर उसके बाद ईजिली उस चीज़ को प्राइस को बहुत कम कर दिया गया है। जैसा कि आप सभी को पता है, आप कंपेयर करोगे पहले से तो आज के टाइम में जो इंटरनेट है बहुत ही चीप रेट में आप सभी को देखने को मिलता है और उसके साथ जो इसके कॉम्पिटिटर्स हैं वो भी कहीं ना कहीं नीचे आ चुके हैं। तो जैसे pi network अपनी फैसिलिटीज़ देगा लोगों को तो इसके जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो भी कहीं ना कहीं नीचे आ जाएंगे, बट जो यूनिक है, जो pi network की अपनी पर्सनल चीज़ें हैं वो pi network के साथ ही है। इसी वजह से आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे बेनिफिट्स देखने को मिल सकता है। एकदम से नहीं होगा, धीरे धीरे करके इसका आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा। I hope so कि आपको समझ में आया होगा। अगर आपको लगता है कि इससे बेटर ऑप्शन आपके पास है तो आप वहाँ पे जा सकते हो, क्योंकि ओवरऑल आपको भी इनकम जनरेट करनी है, आपको भी पैसा बनाना है, तो आपके लिए जो बेस्ट ऑप्शन है आप वहाँ पे स्विच कर सकते हो। बट आप नॉलेज और स्किल्स कहीं से भी ले सकते हो, क्योंकि नॉलेज स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट है इन सभी चीज़ों के अंदर। सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था। I hope आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।